हेलो दोस्तों, आज हम बहुत ही ज़्यादा गजब के टेस्ट वाले masala baigan बनाने वाले हैं। इनको बनाने का तरीका इतना सिंपल है कि इसे कोई भी आसानी से बना सकता है। तो चलिए हम masala baigan बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम बैगन लिए हैं, जिनको मैंने अच्छे से धो करके पोंछ लिया है। तो सबसे पहले जो बैगन में कांटे होते हैं वो मैंने हटा दिए हैं और डंठल को थोड़ा छोटा कर दिया है। अब हम बैगन में चीरा लगाएंगे। इसके बाद हमें बैगन को अच्छे से चेक कर लेना है कि इसमें कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। अब हम इसी तरीके से अपने सारे बैगन को कट करके तैयार कर लेंगे। जैसे ही हमारे सारे बैगन कट होकर तैयार हो जाएंगे, उसके बाद हम ये सारे बैगन डायरेक्ट पानी में डाल देंगे। पानी में डालने से ये बैगन हमारे काले नहीं पड़ेंगे। तो इसी तरीके से आप भी सारे बैगन को कट करके डायरेक्ट पानी में ही डालें। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म हो जाते ही अब अपने सारे बैगन हम तेल में डाल देंगे। तो मैंने इन बैगन को पानी से निकाल करके कपड़े से पोंछ लिया था ताकि इसका सारा पानी निचोड़ जाए। यदि आप गीले बैगन तेल में डालेंगे तो उससे छींटे पड़ सकते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बैगन को बहुत अच्छी तरीके से पोंछ लिया था। तो अब हम यहाँ पे बैगन को चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। तो हमें इन बैगन को कंटिन्यू चलाते हुए फ्राई कर लेना है। ये जैसे ही बैगन थोड़े थोड़े फ्राई होने लगेंगे वैसे ही इनका कलर चेंज होने लगता है। यहाँ पे पाँच से छः मिनट के बाद बैगन को देख सकते हैं, यहाँ पे बैगन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। तो ये बैगन हमारे अच्छे से फ्राई होके तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इनका मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप मूंगफली ली है, जिसको मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब मैंने एक चम्मच भरकर धनिया के बीज लिए हैं। इसी के साथ आधा चम्मच जीरा लेंगे और आधा चम्मच सौंफ लेंगे। अब हम डालेंगे दस से बारह लहसुन की कलियाँ और साथ ही डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने पीस में कट कर लिया है। और अब डालेंगे दो हरी मिर्च। मसाले में अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, और आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इन मसालों में आधा कप पानी डालकर इसका पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, यहाँ पे हमारा मसाला पेस्ट बन करके तैयार हो चुका है। अब हम सब्जी बनाते हैं। तो उसी कढ़ाई में मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाला है। तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाए तो उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और साथ ही डाल देंगे पंद्रह से बीस मेथी के दाने। जीरा जैसे ही हमारा यहाँ पे चटक जाए तो उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के प्याज को बहुत ही बारीक कट कर लिया है। तो अब इस प्याज को हम कलर चेंज होने तक अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे प्याज बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाले, जो मैंने मिक्सर में ग्राइंड करके मसाले रखे हुए थे वो डाल देंगे। तो मसालों के साथ मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच पानी भी डाल दिया है ताकि मसाले बहुत ही अच्छे से भुन जाएं।
अब हमें मसालों को तब तक पकाना है जब तक किनारी से इन मसालों का तेल नहीं अलग हो जाता। तो मैं यहाँ पे मीडियम फ्लेम में चलाते हुए मसालों को पका रही हूँ ताकि ये मसाले हमारे बहुत ही जल्दी पक जाएं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मसालों से तेल अलग हो चुका है, ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिनकी प्यूरी बना करके तैयार कर ली है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे आधी चम्मच नमक। तो नमक को आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। यहाँ पे हमें टमाटर को भी बहुत ही अच्छे से पका लेना है। तो ये लीजिए, यहाँ पे मसाला हमारा एकदम बन कर के तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी। यहाँ पे पानी में गर्म ही डालना है। तो अभी मैंने यहाँ पे एक कप पानी डाला हुआ है। यहाँ पे आप पानी आराम से डाल दीजिए क्योंकि अभी हमें यहाँ पे बैगन को भी डालना है। अब इसे अच्छे से मिक्स करके पानी का मैनेजमेंट आप अपने हिसाब से देख लीजिए। जैसे ही हमारी ग्रेवी यहाँ पे पकने लगे वैसे ही हम डाल देंगे फ्राई किए हुए बैगन। हमें यहाँ पे सारे बैगन को डाल करके अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर देना है। अब हमें इस सब्ज़ी को ढक करके पका लेना है। यहाँ पे लगभग हमें पंद्रह से बीस मिनट सब्ज़ी को मीडियम फ्लेम में पका लेना है। सब्ज़ी को पकाते हुए हमें यहाँ पे बीच बीच में सब्ज़ी को चला देनी है। तो अभी यहाँ पे बैगन को पकाते हुए लगभग आठ मिनट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। तो यहाँ पे आपके पास आमचूर पाउडर ना हो तो यहाँ पे आप नींबू का रस भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आमचूर पाउडर डालने से हमारी baigan ki sabji बहुत ही टेस्टी बनती है। तो हम फिर से इसको ढक करके दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। तो दोस्तों, आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब हम सब्जी को खुले में बस एक मिनट और पकाएंगे। तो यहाँ पे हमारी बहुत ही लाजवाब सब्जी बनकर के रेडी हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। धनिया पत्ती को भी हम बहुत ही अच्छे से मिला देंगे। तो ये लीजिए, हमारी लाजवाब और फटाफट बनने वाली सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो बहुत ही स्पेशल बनने वाले हमारे masala baigan यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी ये masala baigan एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। यदि ये masala baigan आप इस तरीके से बनाएंगे तो ये बड़े हों या बच्चे सबको पसंद आएंगे। तो चलिए लेते हैं विदा और मिलते हैं ऐसे ही और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.